नमस्कार, मैं Praveen Jakhar Officers Times में आपका स्वागत करता हूं। आज हमारे साथ हैं राजस्थान सरकार के senior RAS officer Pankaj Ojha ji. Pankaj ji, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद आपका भी बहुत बहुत प्रवीण जी।
पंकज जी के साथ आज हम लोग क्यों बैठे हैं? क्योंकि पंकज जी राजस्थान सरकार के एकमात्र ऐसे ऑफिसर हैं जिन्होंने छह विश्व रिकॉर्ड बनाए। इनका Guinness book of world record में भी नाम है, इनका वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में भी नाम है, इनका गोल्डन बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में भी नाम है। ये जो भी करते हैं अपने डिपार्टमेंट में जहां रहते हैं वहां क्रिएटिव काम करते हैं। फिलहाल टोंक में पोस्टेड हैं और इनकी जो सेवाएं हैं वो मतलब मिसाल दी जाती है कि पंकज जी सद्भावना स्थापित करने के लिए, क्रिएटिव अपने यहाँ डिपार्टमेंट में काम करने के लिए बहुत सारे इनोवेशंस लगातार करते रहते हैं। तो आज हम लोग पंकज जी से जानेंगे कि आज और आज से पहले इन्होंने क्या-क्या क्रिएशंस किए हैं, क्यों इनको बहुत ही एक अलग तरह की पहचान मिली है। तो पंकज जी, सबसे पहले तो आपने सबसे ज्यादा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, ये कहाँ से शुरुआत हुई इन सब की?
इसकी शुरुआत 2010 से हुई। तब लगा कि दुनिया में कुछ नया करा जाए जिससे राजस्थान का नाम हो, जयपुर का नाम हो। तो दुनिया में सबसे बड़ा चाकू बनाया था 17 फीट 3 इंच का, जो Guinness book of world record में दर्ज हुआ। 45 किलो उसका वजन था। वहाँ से शुरू हुआ, फिर बाद में जब पोस्टिंग्स हुई आगे तो रिकॉर्ड्स बनते चले गए, काम करते गए।
ये आपका पहला रिकॉर्ड कब बनाया था और ये चाकू का आइडिया कैसे आया?
चाकू का आइडिया इसलिए आया, 2010 में ये बना था। तो ये लगा कि सिस्टम में भ्रष्टाचार बहुत है, तो सांकेतिक रूप से कि इसको ऐसे छोटे मोटे शस्त्र से तो काटा नहीं जा सकता, तो दुनिया की ऐसी कोई सबसे बड़ी चीज़ बनाई जाए जिससे सारी कुप्रथाओं को, भ्रष्टाचार को मिटाया जा सके, तो सांकेतिक रूप से बनाया गया था ये।
सिंबॉलिक था बेसिकली। दूसरा रिकॉर्ड क्या था आपका?
दूसरा रिकॉर्ड, जब कोटा में मैं आर डबल ए था तो मैंने देखा कि वहाँ किसान बहुत परेशान है, उपज का पैसा नहीं मिलता, टमाटर फेंकने पड़ते हैं, कभी लहसुन के दाम नहीं मिल रहे। अब वो किसान बेचारा खेती में भी परेशान है, इसके अलावा उसका तहसील में काम नहीं होता, उसका केस होता है तो उसकी सुनवाई नहीं होती बारह बारह साल। तो मुझे लगा कि कम से कम मैं अपने लेवल पे उनको राहत दूँ, तो मैं एज आर डबल ए मैंने फास्टेस्ट डिस्पोजल किए और एक बहुत कम समय में ढेर सारे मुकदमों का निपटारा किया। और एक बार 107 फैसले एक दिन में भी किए थे, 4 अगस्त 2018 को। फिर वो वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज हुआ।
आपका पहला रिकॉर्ड था वो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में, दूसरा आपका वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में आया था। आपके फैसलों को लेके तीन चार बड़े वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बने जो आपने एक ही दिन में बहुत सारे फैसले सुनाए थे, वो क्या क्या हैं वो बता पाएंगे?
हाँ, वो बताता हूँ। आर डबल ए रहते हुए मुझे लगा कि कोर्ट्स की हालत ख़राब है, तो मैंने उसको अपलिफ्ट करते हुए सारे संसाधनों के साथ पहली कोर्ट थी आर डबल ए कोटा, जो I S O प्रमाण पत्र जिसको मिला, ओ एच एस एस प्रमाण पत्र भी उसको मिला। और इसके बाद जब मैं ए डी एम सिटी था कोटा, तो मुझे लगा कि यहाँ पे कोटा में लॉ एंड ऑर्डर बहुत होता है, तो वहाँ पाबंदगी की भी कार्रवाई पुलिस बहुत करती है, तो बरसों से मामले पेंडिंग थे।
तो 107, 116, 151 के मैंने 321 फैसले एक दिन में किए। ये था 4 दिसंबर 18, 7 दिसंबर को हमारे चुनाव भी थे विधानसभा के। तो मैंने संदेश देने के लिए कि विधानसभा चुनाव के साथ साथ आदमी अपने ऑफिस का भी काम कर सकता है, उस दिन को चुना मैंने। तो 321 फैसले उस दिन हमने किए थे, वो रिकॉर्ड बना। फिर उसके बाद इसको मैंने ही ब्रेक किया जनवरी में, और तीन सौ इक्यासी केसेज एक साथ डिसाइड किए, सीआरपीसी एक सौ इक्यावन, एक सौ सात, एक सौ सोलह के, वो भी वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड ने दर्ज किया था। ऐसे ही फिर मैंने देखा कि एक सौ चौहत्तर सीआरपीसी, जिसमें जैसे लावारिस मौत हो जाती है, ट्रेन से कट गया और हो गया, तो पुलिस एक सौ चौहत्तर सीआरपीसी में दर्ज करती है। तो 2012 से पेंडिंग थे केसेस, कोई देख ही नहीं रहा था। तो मैंने पाँच महीने हमारे ने हमारी टीम ने मेहनत की। पाँच महीने की तैयारी के बाद हमने आठ सौ पचानवे केसेस का एक दिन में डिसाइड किया, और जनता को बताने के लिए कि वह अधिकारी काम करते हैं। तो उस समय जो कोटा के जो डिग्निटरीज थे, जिसमें पद्मश्री अवार्डेड भी थे और भी कई शिक्षाविद थे, उन सबको बुलाया, उन सबको फाइल्स भी दिखाई। तो आठ सौ पचानवे फिर वो एक दिन में डिसाइड किया, तो गोल्डन बुक ऑफ रिकॉर्ड्स वालों ने इसको दर्ज किया, रिकॉग्नाइज किया।
पंकज जी, इतने सारे केस पेंडिंग हैं, न्यायालयों में लंबित चल रहे हैं मामले, जिसकी वजह से न्यायालयों के लिए कहा भी जाता है कि ये पेंडेंसी कब खत्म होगी। आपने एक एक दिन में 800, 300 इस तरह के बड़े फैसले एक साथ सुनाए हैं, तो आपको क्या लगता है कि न्यायालयों की पेंडेंसी के लिए क्या करना चाहिए, किस तरह की एक्टिविटी, मतलब जो भी जो उस पद पे बैठे हैं उनको क्या एक्शन लेने चाहिए, क्या करना चाहिए?
तो स्टाफ की बहुत कमी है। जैसे आर डबल ए रहते में एक सौ सात फैसले मैंने किए, तो एक दिन पहले ही मेरे जो टाइप करने वाले थे उनकी भाभी की डेथ हो गई, तो हमें दिक्कत हुई। तो टाइप करने वाले नहीं है, स्टेनो नहीं है, और कंप्यूटर पे काम करने वाले एक्सपर्ट्स नहीं हैं। तो जैसे हमने आठ सौ पचानवे केसेज एक साथ डिसाइड किए। अब मेरे पास वो रीडर साहब थे, अब वो रीडर ही कंप्यूटर में डाले, रीडर ही कोर्ट का भी काम करे और सारा, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन भी लंबा होता है। हमने सारी उनकी सीट्स बनाई, क्योंकि आजकल आप जानते हैं कि कोई बढ़िया काम करता है तो सैकड़ों लोग इसके पीछे ही पड़ जाते हैं, तो आपको रिकॉर्ड भी अपडेट रखना पड़ता है कि भाई बाद में भी कभी जांच हो तो सारी चीज़ें सही हो। अब एक केस को डिसाइड करने के लिए ऑर्डर शीट भी लिखनी है, नोटिस भी भेजने हैं, उनके डिसीजंस भी लिखने हैं, और कंप्यूटराइज सीट्स भी बनानी है। मीडिया के भी कई सवाल होते हैं, तो आपको उनकी पूरी लिस्टिंग होनी चाहिए कि कौन-कौन से केसेस कब से पेंडिंग थे जो डिसाइड किए। तो इसमें भी मैन पावर की ज़रूरत होती है, तो मैन पावर की बहुत कमी है।
तो ये सरकार, सरकारी स्तर पर इन भर्तियों की ज़रूरत है बेसिकली, या वो मैन पावर कैसे मैनेज होगी, सरकार ये कैसे मैनेज कर पाएगी?
मैन पावर लगातार, हालांकि सरकार भर्तियां कर रही है, लेकिन कई कारणों से रुक जाती है, तो मैन पावर आ रही है। साथ ही मैं ये भी मानता हूँ कि जो अधिकारी है उसको वक्त की नज़ाकत को देखते हुए जो रूटीन कामों के अलावा जो पेंडिंग हो गए हैं बहुत सारे केसेस, जो आपकी ड्यूटी है उसमें एक्स्ट्रा संसाधन लगा के, एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के उसको काम करना चाहिए, जिससे सरकार का जनता में भी संदेश अच्छा जाता है और खुद को भी क्रिएटिव सेटिस्फेक्शन मिलता है। कई लोग आज पूछते हैं मुझसे, कई मजिस्ट्रेट से जजों ने ही पूछा तुमने कैसे किया, मैंने कहा हमारा धुन जची हुई थी कि हम करेंगे, तो मेहनत तो खूब ज़्यादा हुई लेकिन हम कर पाए इसको।
मिसाल है बेसिकली कहा जाता है। कोटा में आपका जो कार्यकाल था वो एक अलग तरह का एक्सपीरियंस माना जाता है। इवन आपके पूरे जितने भी RAS ऑफिसर्स हैं वहाँ भी इस बात के चर्चे रहते हैं कि आपने जिस तरह की वर्किंग करी। कोटा का एक्सपीरियंस कैसा रहा? कोटा के मतलब आप वहाँ लंबे समय रहे, आपने अच्छे फैसले सुनाए, वहाँ के लोग, वहाँ का माहौल, वहाँ आपका ओवरऑल एक्सपीरियंस क्या बोलता है कोटा का?
कोटा एक बहुत ही अच्छा शहर है, लोग जागरूक हैं और लॉ एंड ऑर्डर वहाँ कई तरह का है और कोटा में एडीएम सिटी और एडिशनल एसपी सिटी की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। रोजाना कई सारे लॉ एंड ऑर्डर उसको हैंडल करने होते हैं, धरने प्रदर्शन के साथ में कई सारी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ होती है, उससे भी लॉ एंड ऑर्डर पैदा हो जाता है। तो कोटा के लोग सपोर्टिव हैं और जैसे धोखे वाली उनकी नहीं है, आपसे अगर संबंध है तो उसको निभाते हैं, अच्छे से आपसे संबंध रखते हैं, आपसे ट्रांसफ़र के बाद भी आपके हालचाल लेते हैं, आप उनको कोई बात बताते हैं सही तो मान भी लेते हैं। वहाँ जैसे कोटा की बार थी, कोटा की बार के हमारा थोड़ा शुरू में पहले बना नहीं, लेकिन बाद में उनका एक इशू था पार्किंग का, बहुत ही ज्वलंत इशू था और कई सालों से वो सॉल्व नहीं हो रहा था। तो जब बार हमारे पास आई तो मैंने एक्स्ट्रा पेन लेते हुए उनकी बा-, बातचीत की, पार्किंग की व्यवस्थाएं कराई। तो क्लर्क साहब ने कहा कि ये पंकज से सारे काम कर लेगा। फिर हम कामयाब हुए और आज कोटा की जो बार है उनकी जो सारे व्हीकल्स हैं और है वो जो जगह थी जिस पे किसी और का कब्जा था, हमने वहाँ वो पार्किंग करा दी। तो एक बहुत बड़ी समस्या जो थी पार्किंग को लेके वो फिर ख़त्म हो गई। तो बार का फिर बहुत सहयोग मिला।
मतलब एडमिनिस्ट्रेशन अगर सपोर्टिव हो जाए, थोड़ा सा इनिशिएट करने लग जाए, थोड़ा क्रिएटिव हो जाए, तो आपको लगता है कि जो प्रशासन है या प्रशासनिक व्यवस्था है वो और ज़्यादा सरल हो सकती है, मतलब ईजी गोइंग हो सकती हैं सारी चीज़ें।
सरल भी हो सकती है और अगर आपका वाकई जन कल्याण का ध्येय हो तो आप लोगों को रोजाना रिलीफ दे सकते हैं। जैसे मैं वहाँ था तो दो सौ ढाई सौ लोग रोज़ मुझसे मिलने आते थे। तो क्लर्क साहब ने एक बार कहा तुम्हारे यहाँ भीड़ बहुत रहती है। तो मैंने कहा सर अगर मैं इसे एंटरटेन नहीं करूँगा तो इनको सीढ़ी चढ़ के सिर्फ आप तक आना है।
सही है।
तो मैं बेसिकली आपका काम को हल्का कर रहा हूँ, इनका वहीं निस्तारण कर रहा हूँ जहाँ किसी के लिए फ़ोन करना होता था फ़ोन करते थे, कोई जेन्युइन बात होती थी वो करते थे। कई लोग तो ऐसा भी हो गया कि अपनी पर्सनल समस्याएं लेके आने लग गए, हम उनको भी जहाँ तक होता था सॉल्व करने की कोशिश करते थे। तो हमने कोशिश की कि अधिकतम जितना काम कर सकते करने की कोशिश करें।
आप पंकज जी, आपने कोटा से एडीएम रहने के बाद में आपका तबादला हुआ, फिर आपने चुनाव में आपकी महत्वपूर्ण भूमिका रही। आपके वीवीपैट का एक इशू हुआ था जिसको आपने बहुत ही प्यार से सॉल्व किया और बहुत एक मिसाल कायम की, वो पूरा केस क्या था?
चुनाव में 29 अप्रैल को 2019 को जब लोकसभा चुनाव थे तो मैं गंगापुर एडीएम पोस्टेड था। तो मैंने वीवीपैट मशीनों को स्टडी किया तो मुझे पता लगा कि ये 32 डिग्री के आसपास तक तो सही काम करती है, उसके बाद ये गर्म हो जाती है। तो चुनाव आयोग ने कई डायरेक्शन भी हमें इस बार दिए थे।
कि आप चुनाव होते ही इनकी बैटरीज को बाहर निकाल लें, नहीं ये लीक हो जाएगी इस तरह की। तो मैंने सोचा कि ये तो बयालीस डिग्री टेम्परेचर रहेगा, फिर कैसे मेंटेन करेंगे? पंखों से कोई ऐसा ठंडक होती नहीं है। तो कुछ एक स्कूलों में मैं गया तो वहाँ के प्रिंसिपल से मैंने पूछा कि क्या आपके यहाँ कूलर है? उन्होंने कहा हाँ है। तो मैंने कहा आप लगा दीजिए, कि हम लगा देंगे। एक दो जगह जो ग्राम सेवक थे, पटवारी थे, मैंने उनसे कहा कि आप पंचायत की निजी आय से पचास साठ रुपये किराया लगेगा एक दिन का, आप कूलर लगा दीजिए। तो उन्होंने कहा लगा देंगे। तो मैंने पूरे गंगापुर क्षेत्र में धीरे धीरे कूलर लगवा दिए। फिर क्लर्क साहब को बताया तो उनको बड़ा अच्छा आइडिया लगा कि यार ये पूरे ज़िले में करवाओ। तो हमने सवाई माधोपुर में पहली बार सारे पोलिंग बूथ पे कूलर्स लगवाए। उसका इम्पैक्ट ये हुआ कि हमारे जो ईवीएम मशीनें थी वो बहुत कम ख़राब हुई। गंगापुर में तो एक भी ख़राब नहीं हुई। इसके हमें कई फ़ायदे हुए। एक तो हमारा इलेक्शन बहुत स्मूथली हुआ, हमें मशीनें बदलनी नहीं पड़ी। इसके अलावा क्या है कि मशीनें गर्म होने पे फिर पोलिंग स्लो हो जाती है, तो बाहर भीड़ इकट्ठी हो जाती है, फिर लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट होता है, कई मिसक्रिएंट्स होते हैं। इन समस्याओं से हमने निजात पाई। और फिर मीडिया के अट्रैक्शन में ये बात आई तो उन्होंने इस बात को लिखा कि भाई ये देश का पहला ज़िला है जहाँ पे इस प्रकार से कूलर्स लगे।
पंकज जी, आपको सेवाओं में 20 साल हो गए हैं, RAS बने आपको, आप सीनियर RAS ऑफिसर हैं। इन 20 सालों का कोई और एक्सपीरियंस जो आप शेयर करना चाहें, जो कि क्योंकि आपके बहुत सारे ऐसे क्रिएटिव एक्सपीरियंस रहे हैं जो कि मिसाल हैं, दूसरे RAS ऑफिसर्स भी उनसे बहुत चीज़ें सीखते हैं और युवा जो ऑफिसर्स अभी बन के आ रहे हैं उनके लिए भी आपकी जो प्रणाली रही है, काम करने का जो तरीका है, वो बेसिकली एक स्टडी जैसा है। तो ऐसे और कोई एक्सपीरियंस जो आप बताना चाहें आप सारे व्यूवर्स को Officers Times के?
मैं ये बताना चाहूँगा कि एडीएम रहते हुए मैं वहाँ गंगापुर था, एक लेडी आई तो उसकी पीड़ा ये जाहिर की उसने कि उसके जो बच्चे थे, तीन चार बच्चे थे, पर एक भी बच्चा उसका भरण पोषण नहीं करता था। एसडीएम ने फैसला कर दिया कि इसे भरण पोषण दें, फिर भी बच्चे उसको नहीं दे रहे थे। तो हमने इसको एक टास्क के तौर पे लिया, कुछ लोगों को हमने अपने साथ जोड़ा और उसकी जो भी रिक्वायरमेंट्स थी हमने उस समय पूरी की और इस बात का समाज में बड़ा अच्छा मैसेज गया और काफ़ी लोग हमारे सामने आए कि आपको इस तरह से और कहीं किसी मदद करनी हो जहाँ हम कर सकते हैं तो हम ऐसा करें। फिर पुलिस भी हमारे साथ हो गई। तो हम फिर ये ढूंढते थे कि ऐसी कोई ज़रूरतमंद महिलाएं जो बहुत गरीब हैं या जिनका इलाज नहीं हो रहा है या और कोई समस्याएं हैं, तो हम पंचायतों में इस तरह के ढूंढते थे, उनकी मदद करते थे। ऐसे एक मुस्लिम बच्चा था, अब उसके चार पांच बच्चे थे उस लड़के के, उसका इलाज नहीं हो पा रहा था और उसके इतना सीवियर हार्ट की प्रॉब्लम थी कि जो दो चार लाख रुपए लगने थे उसके बाद थे नहीं। अब उस समय चुनाव चल रहे थे, एसडीएम साहब को मैंने कहा इसका नाम जोड़ दीजिए किसी लाभ की स्कीम में, तो वो डर गए कि नहीं चुनाव है और आचार संहिता है। मैंने कहा आचार संहिता राजनीतिक आपके प्रयोगों से या राजनीतिक इन्वॉल्वमेंट से रोकती है। जनहित के कामों में आचार संहिता लागू नहीं होती। फिर उनसे कह के और मैंने कहा कि भाई अगर कोई बात आई तो आप मुझ पर डाल देना कि उन्होंने कहा है। हमने उसका नाम जुड़वाया और उसके बाद उसके घर वाले जयपुर लाए उसको, उसका इलाज हुआ और उसके मात्र दो हज़ार रुपये खर्च हुए। आज उसका पूरा, न सिर्फ पूरा परिवार, उस गांव में मैं जाता हूँ तो पूरा गांव दुआएं देता है साहब आपने ये काम बहुत बढ़िया किया। तो हमने इस तरह के जनहित के काम करने शुरू किए। पुलिस के साथ मिलकर के ट्रैफिक से संबंधित हमने एक कैंपेन चलाया कि हर बहन अपने भाई से राखी के दिन ये कहे कि भाई तू जो राखी बांधने के एवज में मिठाई या पैसे देगा, उसके बजाय तू तो ये प्रण ले ले कि आज से मैं हेलमेट पहन के गाड़ी चलाऊंगा। तो हमने इस तरह के भी कई कैंपेन चलाए।
आपने पंकज जी एक बार हिंदू मुस्लिम दंगा हो सकता था, आपने उसको रोकने के लिए बहुत ही अच्छे प्रयास किए, वो वो घटना क्या थी?
वो गंगापुर में ला, लास्ट ईयर ये हुआ कि अचानक जो विश्व हिंदू परिषद का जुलूस निकल रहा था उस पर पत्थरबाजी हो गई और दोनों समुदाय बहुत आमने सामने आ गए और बड़ी भारी तनाव की स्थिति हो गई। उस समय फिर आईजी भरतपुर लक्ष्मण गौड़ साहब, एसपी साहब, कलेक्टर साहब सारे यहाँ आ गए थे। फिर हमने इसको टास्क के तौर पे लिया कि कई लोग ऐसी स्थिति में क्या होते हैं कि अफवाह फैलाते हैं और ये कोशिश करते हैं कि ये जो घटना घटी है और फैले ताकि वो फिर अपनी राजनीतिक रोटियां सेक सकें। तो हमने इसको रोकने के लिए दोनों समुदायों को बैठाया कि मीटिंग ली, प्रबुद्ध लोगों से, फिर उनसे कहा कि एक बड़ी मीटिंग की जाए। बड़ी मीटिंग में हज़ार डेढ़ हज़ार लोग इकट्ठे हुए। हमने दोनों समुदायों से चर्चा की तो उसमें मुस्लिम पक्ष ने बहुत ही सकारात्मक रुख दिखाया और उन्होंने दूसरे पक्ष से कहा कि भाई अगर जो भी घटना हुई है उसके लिए हम तहे दिल से माफ़ी मांगते हैं, इसको यही ख़त्म करो, इससे अपने शहर को नुकसान होगा, यहाँ एजुकेशन हब बना हुआ है, बच्चे चले जाएंगे, व्यापार पे प्रभाव पड़ेगा और हम दोनों मिलकर के काम करते हैं। उन दोनों के बीच ये बात समझ में आई तो दोनों समुदाय एक दूसरे के गले मिले। फिर हमने कहा अगर आपका मनमुटाव दूर हो गया तो आप शांति मार्च निकालें बाजार में हमारे साथ। तो दोनों समुदायों ने मिलकर के बाजार में शांति मार्च निकाला, हिंदू मुस्लिम भाई भाई के नारे लगाए, एक दूसरे के गुलाब के फूल भेंट किए। इस तरह हमने सिर्फ चौबीस घंटे में इसको कंट्रोल कर लिया। फिर इसके बाद एक नया टास्क हमारे सामने था, बीस दिन बाद गणेश यात्रा निकलनी थी, इसमें बीस पच्चीस हज़ार लोगों का इकट्ठा होना था। तो पूरी सरकार और सबका ये था कि ये शांति से हो जाए। तो हमने एक कैंपेन चलाया। फिर हमने मोहल्ले मोहल्ले जाकर के, हर मोहल्ले में जाकर के मीटिंगें लेनी शुरू की, जिसमें सारे समुदाय के लोगों को बैठाते हम। इस चक्कर में फिर मैंने पूरा इस्लाम और कुरान भी पढ़ा, उनसे भी बात करता था कि भाई कुरान में तो कहीं नहीं लिखा हुआ है, कुरान में तो ये लिखा हुआ है कि अगर पड़ोसी अगर दुखी है, भूखा है तो हम भी रोटी नहीं खाएं। और जो दूसरा समुदाय था हिंदू समुदाय, उनसे भी कहा कि हमारा धर्म ऐसा कहाँ सिखाता है कि हम कि, किसी से लड़े झगड़े, हमारा धर्म तो कहता है कि सारे संसार के लोग सुखी रहें, प्रसन्न रहें। वो ऐसा माहौल चला कि हमने इतनी मीटिंगें ले ली बीस दिन के अंदर कि हमारा जो गणेश यात्रा का कार्यक्रम जो आमतौर पर साढ़े सात आठ बजे ख़त्म होता था, और कलेक्टर एसपी साहब ने कहा कि हम तो तब मानेंगे जब इसको पाँच बजे आप ख़त्म करवा दो।
तो पच्चीस हज़ार लोगों का वो शांतिपूर्ण निकला, कोई घटना नहीं हुई और सवा पाँच बजे वो यात्रा भी आराम से पूरी हो गई। तो वो लोगों ने बहुत अप्रिशिएट किया फिर उसको।
पंकज जी, जैसा आपने बताया, आपने कुरान भी पढ़ी, एक समुदाय को समझाया, आपको जितना मुझे नॉलेज में है कि आपने गीता को, वेदों को आप लगातार पढ़ते रहते हैं, सालों से आप अध्ययन कर रहे हैं, तो ये सब रुझान कैसे हुआ? मतलब आप एक अलग तरह के धार्मिक चीज़ों का भी बहुत स्टडी करते रहते हैं।
मेरे को लगा कि यदि आपको अपने आप को समझना है या अपने देश को समझना है और वहाँ की संस्कृति को समझना है तो जो पौराणिक शास्त्र लिखे गए हैं उनको ज़रूर पढ़ना चाहिए। तो गीता में 2012 में रुझान शुरू हुआ तो उसको पढ़ा, फिर एक सेंटर पे हर संडे पढ़ाने भी जाते रहे। आर डबल ए कोटा था तो मैंने एक नया प्रयोग वहाँ किया कि जो स्टाफ था वो बुजुर्ग हो गया था, तो उनको लंच में मैं गीता पढ़ाया करता था, सात सौ श्लोक पढ़ा के अर्थ समझाए। अब जैसे धार्मिक ग्रंथ है गीता, ये कहीं भी किसी भी संप्रदाय या धर्म के बारे में उल्टा सीधा इसमें कहीं है ही नहीं, न ये कोई कह सकता है इसको पढ़ने के बाद कि ये धर्म विशेष की बात करता है। ये तो ये कहते हैं कि कृष्ण भगवान इसमें ये कह रहे हैं कि जो सभी प्राणियों में मुझे देखता है और मुझ में सबको देखता है वही सही देखता है। यानी कि ये ग्रंथ ये कहते हैं कि आप सभी प्राणियों में ईश्वर को देखो और ईश्वर में सारे प्राणियों को देखो। अगर सारे लोग ऐसे देखने लग जाएं तो आज ये जो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सिख, मुसलमान, ये जो घटनाएं होती है ये सारी बंद हो जाएंगी। और किसी भी ग्रंथ में ये नहीं लिखा हुआ है कि दूसरे धर्म वाले को मारो, ये तो लोग अपने राजनीतिक जो स्वार्थ हैं, अपने जो दूसरे स्वार्थ हैं, उनके लिए सारी चीज़ें हो रही है। तो इस तरह से पुराण पढ़े, सारे उपनिषद पढ़े, सारी रामायणें पढ़ी, इस्लाम पढ़ा, हज़रत मोहम्मद साहब की जीवनी पढ़ी। एक समय तो मैं मोहम्मद साहब की जीवनी अपने जाती रखता था, फिर कुरान भी पढ़ी, फिर हदीस पर भी थोड़ा सा गए, फिर इनके सूफी मत को पढ़ा, सूफी के बाद इनके कितने कलंदर हुए, उन्होंने क्या क्या किया, वो सारा स्टडी किया।
पंकज जी, आपका अगला वर्ल्ड रिकॉर्ड क्या होगा? आप किस कोई नई तैयारी कर रहे हैं? छह रिकॉर्ड आपने बनाया, आज तक किसी ऑफिसर ने राजस्थान में बनाए नहीं, अपने आप में एक्सेप्शनल केस है। अगला रिकॉर्ड की कोई तैयारी?
अगले रिकॉर्ड की अभी कोई तैयारी नहीं है। अभी तो ये है कि सरकार जो भी काम दे उसको बढ़िया से करें और उसको करते हुए यदि कुछ हो जाता है तो फिर वो अपने आप ही होएगा।
आप काम में ही रिकॉर्ड बना देते हैं, ये बढ़िया चीज़ है। सरकार जो काम देगी आप उसमें रिकॉर्ड कोई ना कोई निकाल ही देते हैं। और मैं एक चीज़ और जानना चाहूँगा पंकज जी, आपके 20 साल की सेवाएं, आपसे यूथ इंस्पायर है, आपको यूथ को संदेश पूरे राजस्थान के लोगों को, क्योंकि आपकी और आगे 15-20 साल की सेवाएं बची हुई हैं, आप जगह जगह अलग अलग पदों पे रहेंगे, जगह जगह जाएंगे, लोग आपसे मिलेंगे, हो सकता है ये वीडियो भी वो लोग देखें, कोई ऐसा मैसेज जो राजस्थान की जनता को, राजस्थान के यूथ को आप देना चाह रहे हैं?
मैं तो ये कहना चाहूँगा कि आदमी को सबसे पहले तो अपने आप को समझने की कोशिश करे, अपने देश जिसमें रहता है उसकी संस्कृति को समझने की कोशिश करे। और धर्म की बात यह है कि धर्म वो है जिन गुणों को आप धारण कर सकते हो, जैसे दया, ममता, करुणा, हिंसा से दूर रहना, तो आदमी जो भी काम उसको दिया गया है उसको बेस्ट तरीके से करे और ये कोशिश करे कि आज मैंने कितने लोगों का भला किया या कितने लोगों की मदद की, ये शाम को बैठ के ज़रूर सोचे। साथ ही कोशिश करे कि ये जो मानव जीवन ईश्वर ने दिया है ये किसी के काम आए, इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, ये सतत चिंतन होना चाहिए। यदि हम ऐसा कर सकते हैं तो हमारा समाज, हमारा परिवार, हमारा राष्ट्र, हमारा राज्य, ये सब बहुत आगे जाएंगे और हम एक नई चीज़ कर पाएंगे।
तो ये थे हमारे साथ Pankaj Kumar Ojha ji, senior RAS officer हैं, क्रिएटिव ऑफिसर हैं। हमारे साथ इसीलिए थे क्योंकि इनकी क्रिएशन, इनके वर्ल्ड रिकॉर्ड, इनकी एक अलग तरह की पहचान है। ये जो भी करते हैं उसमें कुछ ना कुछ नया रिकॉर्ड बना डालते हैं। इनके काम करने का तरीका बहुत ही अलग तरह का है। हम लोग ऐसे ही ऑफिसर्स, पंकज जी जैसे ऑफिसर्स जो कि साफ सुथरे तरीके से आगे बढ़ते जा रहे हैं और एक मिसाल कायम कर रहे हैं, इस चैनल पर लगातार लाते रहेंगे। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ रहा है तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और वायरल कीजिए। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।